दोस्तों नमस्कार, Rpsc exams यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। यूनिट चार से संबंधित आज का लास्ट टॉपिक है धर्मनिरपेक्ष और सामाजिक न्याय। इन दोनों शब्दों के बारे में हम पढ़ेंगे तथा इनसे संबंधित जितने भी जो इम्पोर्टेंट अनुच्छेद है वो पढ़ेंगे। सर्वप्रथम बात कर लेते हैं धर्मनिरपेक्ष की, कि इनका अर्थ क्या होता है। राज्य सभी धर्मों को क्या बिना किसी भेदभाव के सम्मान संरक्षण क्या करेंगे, प्रदान करेंगे। राज्य सभी धर्मों को बिना किसी भेदभाव के साथ सम्मान संरक्षण जो प्रदान करेंगे वो धर्मनिरपेक्ष होता है। अर्थात धर्म के प्रति तटस्थ होते हैं वो राज्य, किसी विशेष धर्म के प्रति उनका झुकाव नहीं होता, उनके लिए सभी धर्म क्या होते हैं, समान होते हैं। अब इसको जो भेदभाव शब्द है वो कहाँ वर्णित है, वो हमें अनुच्छेद जो चौदह है उसमें देखने को मिलता है कि अनुच्छेद चौदह जो मूल अधिकार में आता है वो कहता है कि किसी भी व्यक्ति के साथ धर्म, जाति, लिंग इन सब के आधार पर क्या नहीं होगा, भेदभाव नहीं होगा। लेकिन भाषा तथा निवास के स्थान पर भेदभाव हो सकता है। तो धर्म के आधार पर जो सर्वप्रथम भेदभाव नहीं होगा ये हमें अनुच्छेद चौदह में देखने को मिलता है। अब भेदभाव का मतलब है कि हमारे देश में सभी क्या है, धर्म समान है और उन्हें सरकार का सम्मान क्या है, समर्थन प्राप्त है। हमारे देश में सभी धर्म समान है और उन्हें सरकार का सम्मान समर्थन प्राप्त है। धर्मनिरपेक्ष राज्य अर्थात धर्म के आधार पर राज्य हैं वो कितने प्रकार के होते हैं, तो तीन प्रकार के होते हैं। एक नास्तिक राज्य, दूसरा सैद्धांतिक राज्य और तीसरा है धर्मनिरपेक्ष राज्य। बात कर लेते हैं कि नास्तिक राज्य क्या होते हैं। धर्म विरोधी राज्य, ये न तो किसी धर्म को समर्थन देते हैं, न किसी धर्म को मानते हैं और इनके लिए धर्म नाम की कोई चीज़ ही नहीं होती, तो वो होते हैं नास्तिक राज्य। दूसरे होते हैं सैद्धांतिक राज्य। ऐसा राज्य जिसका अपना विशेष धर्म होता है वो सैद्धांतिक राज्य होते हैं, जैसे बांग्लादेश, श्रीलंका और पाकिस्तान, बर्मा आदि। अब बात करते हैं धर्मनिरपेक्ष राज्य। जैसे अपना देश है वो धर्मनिरपेक्ष है। ऐसा राज्य धर्म के मामले में तटस्थ होता है, अर्थात सभी धर्मों को सम्मान संरक्षण है, सभी धर्मों के प्रति सम्मान व्यवहार है, सभी को सम्मान अनुदान प्रदान करते हैं और किसी विशेष धर्म को बढ़ावा देने के लिए किसी विशेष सहयोग की आशा नहीं की जा सकती हमारे राज्यों से। ये बात कहाँ है? भारत तथा अमेरिका में। तो अमेरिका और भारत क्या है, धर्मनिरपेक्ष राज्य के उदाहरण है। आपको ध्यान रखना है कि भारत एक धर्मनिरपेक्ष राज्य है। अब इनको जो धर्मनिरपेक्ष राज्य शब्द का जो ख्याल है वो मूल संविधान में नहीं था।
धर्मनिरपेक्ष या पंथ निरपेक्ष जो शब्द जोड़ा गया था, पंथ निरपेक्ष, वो बयालीसवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर के द्वारा जोड़ा गया था। लेकिन जो संविधान निर्माता थे उन्होंने शायद धर्मनिरपेक्ष राज्य की कल्पना इन अनुच्छेदों के माध्यम से कर दी थी। जैसे अनुच्छेद चौदह है, उसमें हमें ये देखना को मिलता है कि धर्म के आधार पर भेदभाव नहीं, तो उससे अच्छी धर्मनिरपेक्ष की और क्या परिभाषा हो सकती है। फिर बात कर लेते हैं धार्मिक स्वतंत्रता दी गई थी मूल अधिकारों में, जैसे पच्चीस है हमें अंतःकरण की स्वतंत्रता दी गई थी। फिर छब्बीस में हमें जो था कि धार्मिक जो प्रबंध करते हैं उनके बारे में जो स्वतंत्रता तथा मूल अधिकार के अंतर्गत हमें छब्बीसवें अनुच्छेद में ये बात कही गई कि धार्मिक मामलों में प्रबंध कर सकते हैं। सत्ताईस में हमें धार्मिक जो अभिवृद्धि है उनके आधार पर कर में क्या दी गई थी, छूट दी गई थी। अपने अपने धर्मों के विकास के लिए हमें कर में क्या कर दी, छूट दे दी। तो ये पर्टिकुलर धर्म के आधार पर विकास था, लेकिन किसी विशेष को सहयोग नहीं। अट्ठाईस कि कोई भी शिक्षण संस्था में जो धार्मिक शिक्षा है उसको वर्जित किया गया। तो ये अनुच्छेद जो अट्ठाईस है वो धर्मनिरपेक्ष को ही तो बताता है। जैसे अनुच्छेद चौदह है वो धर्म के आधार पर भेदभाव नहीं, तो अनु, क्या करता है, धर्मनिरपेक्षता का ही परिचायक है। अट्ठाईस है कि धार्मिक जो शिक्षण संस्था है उनमें धार्मिक शिक्षा वर्जित है, तो ये भी धर्मनिरपेक्षता को ही बताते हैं। तो हमें जो कल्पना देखने को मिली थी धर्मनिरपेक्षता की, वो इन अनुच्छेदों में मिल चुकी थी। शायद इसीलिए धर्मनिरपेक्ष शब्द का हमारे मूल संविधान में वर्णन नहीं था। अब जो पंथ निरपेक्ष शब्द है था धर्मनिरपेक्ष शब्द, वो बयालीसवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर के तहत जोड़ा गया था। उन्नीस सौ छिहत्तर में हमने तीन शब्द जोड़े थे, कौन से? समाजवादी, पंथ निरपेक्ष और अखंडता। और प्रस्तावना में सर्वप्रथम एक बार संशोधन हुआ, वो उन्नीस सौ छिहत्तर में हुआ, उसके बाद आज तक नहीं हुआ है, एक बार ही संशोधन हुआ है। तो आपको ध्यान रखना है कि उन्नीस सौ छिहत्तर में प्रस्तावना में एक बार संशोधन के तहत तीन शब्द जोड़े गए थे, अखंडता, पंथ निरपेक्ष या धर्मनिरपेक्ष और समाजवादी। अब है सामाजिक न्याय। दूसरा जो पॉइंट है वो सामाजिक न्याय है। जो भारतीय संविधान की प्रस्तावना है उसमें जो तीन प्रकार के न्याय का उल्लेख है, उसमें सर्वप्रथम सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक न्यायों की चर्चा की गई है।
अब जैसे इसमें जो सामाजिक न्याय है वो अपने आप में सब इन दोनों को समावेश करता है, क्योंकि दोनों समाज के अंतर्गत हैं, आर्थिक और राजनीतिक। तो सामाजिक न्याय और आर्थिक न्याय, राजनीतिक न्याय, ये हमें कहाँ से मिलते हैं? इनका वर्णन संविधान में है और ये प्रस्तावना में दोनों हमें तीन प्रकार का जो न्याय का उल्लेख है, सामाजिक, आर्थिक, राजनीतिक, वो हमें प्रस्तावना जो प्रदान करती है। अब बात कर लेते हैं सामाजिक न्याय जो शब्द है वो हमें सबसे ज़्यादा फलीभूत होता कहाँ है? तो सर्वाधिक जो सामाजिक न्याय है वो नीति निर्देशक जो तत्व हैं उनमें देखने को मिलता है। शायद इसीलिए ये राज्य को प्रदान किए गए हैं। नीति निर्देशक तत्व लोक कल्याणकारी राज्य की स्थापना हेतु सामाजिक आधार पर एकता तथा असमानता को दूर करने का प्रयास करते हैं। नीति निर्देशक तत्व राज्य को इसीलिए प्रदान किए गए हैं कि राज्य का ये कर्तव्य होगा कि कल्याणकारी जो राज्य है, समाज है, उसकी स्थापना के लिए सामाजिक न्याय स्थापित करे और सभी को सम्मान दृष्टि से सम्मान प्रभुत्व स्थापित करके असमानता को दूर करने का प्रयास करेगा कौन? राज्य। नेक्स्ट है कुछ विशेष वर्गों को, जैसे आपको एस सी, एस टी व ओ बी सी आरक्षण जो दिया गया है वो सामाजिक, आर्थिक व राजनीतिक असमानता को दूर करने हेतु ही दिया गया है। अब आरक्षण जो शब्द है वो हमें अनुच्छेद चौदह में भी देखने को मिलता है, जहां बात की गई है कि लोक नियोजन के जो क्षेत्र हैं उनमें जो समान अवसर प्रदान किए जाएंगे वो हमें किस आधार पे देखने को मिलते हैं, सामाजिक जो असमानता को दूर करने के लिए हमें ये अनुच्छेद भी देखने को मिलता है। अब आरक्षण दिया कहाँ गया है? S C, S T, O B C, अनुसूचित जाति, अनुसूचित जो जनजाति है और अन्य पिछड़ा वर्ग, इनको जैसे आपके विधानसभा है, जो संस्थाएं हैं, शिक्षण संस्थाएं हैं, इनमें भी क्या है, आरक्षण है। स्थानीय निकायों में महिलाओं को आरक्षण दिया गया है। तो इन चीज़ों से क्या साबित होता है कि सामाजिक जो असमानता उसको दूर करने का प्रयास किया जा रहा है, किनके द्वारा? राज्य के द्वारा। तो ये भी तो एक सामाजिक जो न्याय है आपका, सामाजिक न्याय, उसी का एक भाग है क्या? आरक्षण। बात कर लेते हैं सामाजिक जो आपका सामाजिक न्याय है उससे संबंधित विशेष जो उपबंध है अर्थात अनुच्छेद। अनुच्छेद जो सत्रह है मूल अधिकार में वर्णित है, उसमें क्या कहा गया है? अस्पृश्यता का अंत है, अर्थात छुआछूत किसी भी व्यक्ति के साथ नहीं होना चाहिए। इसके लिए भारतीय जो कानून बनाया गया था छुआछूत अधिनियम, अस्पृश्यता निवारक अधिनियम, वो उन्नीस सौ पचपन में बनाया गया था, उसे उन्नीस सौ छिहत्तर में परिवर्तित कर दिया गया।
अब जो अनुच्छेद अड़तीस क है, जो नीति निर्देशक तत्व से संबंधित है, उसमें क्या कहा गया है? राज्य लोक कल्याण की अभिवृद्धि हेतु सामाजिक व्यवस्था स्थापित करेगा। अर्थात लोक कल्याण, एक कल्याणकारी राज्य की स्थापना के लिए, लोगों की अभिवृद्धि के लिए सामाजिक व्यवस्था स्थापित करेगा। तो सामाजिक जो शब्द है वो कहाँ देखने को मिलता है? अड़तीस क में। आपको ध्यान रखना है कि राज्य लोक कल्याण की अभिवृद्धि विकास हेतु सामाजिक व्यवस्था स्थापित करेगा। नेक्स्ट है अनुच्छेद उनचालीस जो गह है, उसमें क्या है? स्त्री व पुरुष को सम्मान कार्य के लिए सम्मान वेतन। स्त्री व पुरुष हैं उनको सम्मान कार्य के लिए सम्मान वेतन, तो सामाजिक न्याय देखने को यहाँ भी मिलता है अनुच्छेद उनचालीस गह में। नेक्स्ट है जो अनुच्छेद चौवालीस है, उसमें भी हमें सामाजिक न्याय देखने को मिलता है। उसमें एक समान सिविल संहिता है, संहिता है वो एक ही राज्य में फिलहाल पर्टिकुलर लगी हुई है, गोवा में। अनुच्छेद छियालीस की बात कर लेते हैं, जो आपके सामाजिक न्याय के बहुत ज़्यादा निकटता प्रदर्शित कर रहा है कि राज्य एस सी, एस टी व ओ बी सी की शिक्षा व आर्थिक कल्याण को बढ़ावा देगा तथा सामाजिक जो अन्याय है वह शोषण से उनकी क्या करेगा, रक्षा करेगा। किसका कार्य है ये? राज्य का। इसीलिए नीति निर्देशक तत्व राज्य को प्रदान किए गए हैं सामाजिक समरसता, सामाजिक न्याय स्थापित करने के लिए। इसीलिए कहा गया है कि जो सामाजिक न्याय की परिभाषा हमें ज़्यादा से ज़्यादा देखने को मिलती है वो नीति निर्देशक तत्वों में देखने को मिलती है। तो आपके सामाजिक न्याय और पंथ निरपेक्ष शब्द का यही अर्थ है। अगर आप इनमें से मूल अधिकार के टॉपिक पढ़े हो पढ़ोगे जो हमने पढ़ा था, तो उन्हीं में ये चीज़ मैं पहले रिपीट कर चुका हूँ और शायद वहीं से आपका क्वेश्चन उठ जाए और इन तक जो भी पूछा गया आपके क्वेश्चन वो मूल अधिकार से संबंधित था। जो चर्चा हम अब कर रहे हैं वो पहले कर चुके थे, तो आपको ज़्यादा मूल अधिकार पे कॉन्स्टेंट करना है कि मूल अधिकार में हर बार क्वेश्चन आता है, वहाँ से ज़रूर क्वेश्चन उठेगा। जितना हो सके उसको एक एक लाइन को आपको पढ़ना है ध्यान से। अगर टॉपिक पसंद आया हो तो लाइक करना। जो दोस्त पहली बार चैनल पे विजिट कर रहे हैं उनको बता दूं कि आप प्लेलिस्ट में जाके पहले जो भी टॉपिक पढ़े हैं उनको सर्च कर सकते हैं। reet sst 2020 के नाम से फाइल है, उसमें जाके आपकी फर्स्ट सेकंड थर्ड जो यूनिट है, आज फोर्थ भी जो कंप्लीट हो गई है, वो सब उसी में है। धन्यवाद।